हेलो दोस्तों, welcome back free circuit lab में आपको स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे क्रिस्टल्स के बारे में। कोई भी Digital circuit आप खोल के देख लो, वहाँ पर आपको ये कंपोनेंट मिलेगा ही मिलेगा। कोई भी डिजिटल चीज़ हो, चाहे वो एम पी थ्री प्लेयर का बोर्ड हो या फिर आर्डुइनो बोर्ड हो या फिर कोई ब्लूटूथ बोर्ड हो, जैसे कोई भी जो डिजिटल सिस्टम्स होते हैं उसमें ज़्यादातर आपको ये कंपोनेंट देखने को मिल जाता है। तो ये बेसिकली है क्या, इसके अंदर क्या होती है, ये क्या काम करती है, इन सब के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को जस्ट आप पूरा देखना, पूरा नॉलेज आपको इससे मिल जाएगा। दोस्तों कोई भी डिजिटल चिप, जैसे ये आर्डुइनो वाली माइक्रो कंट्रोलर हो या फिर आपका फ़ोन का प्रोसेसर हो या फिर कोई छोटा मोटा प्रोसेसर या बड़ा से बड़ा प्रोसेसर हो, सुपर कंप्यूटर हो, सब दोस्तों नंबर के अलावा कुछ नहीं समझता। जो भी डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स है इसमें नंबर्स की गेम है। नंबर्स के अलावा ये सब कुछ नहीं समझता। Voltage, current, resistance, picture, photo, video कुछ भी नहीं समझता। आपका फ़ोन या आपका लैपटॉप, कंप्यूटर सब ओनली नंबर्स को समझते हैं। तो ये नंबर्स को इनपुट लेते हैं, नंबर्स को प्रोसेस करता है और नंबर्स में ही आउटपुट करता है, और वो होता है बाइनरी नंबर, ऑन या ऑफ या फिर जीरो या वन के फॉर्म में। कुछ कुछ चीज़ें को हम लोग आसानी से नंबर में कन्वर्ट कर सकते हैं, जैसे कि ये लेंथ है, तो लेंथ में आप लोग कुछ मिलीमीटर्स का डिवीजन कर लीजिए, तो यहाँ पर एक लेंथ को आप आसानी से नंबर में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो इन सब प्रोसेसर में आप लोग फीड कर सकते हैं। तो कोई सेंसर डाटा या फिर कोई वोल्टेज है उसको कैसे नंबर में कन्वर्ट किया जाता है, तो मान लीजिए कोई सेंसर का डाटा आपको इसमें फीड कराना है, तो वहाँ पर एडीसी का यूज किए जाते हैं। जैसे एनालॉग पिन होता है आर्डुइनो का, ये सब पिन क्या करती है, जो एनालॉग वोल्टेज को इनपुट लेता है फिर इसको नंबर में कन्वर्ट कर देता है। इस प्रोसेसर के अंदर ही वो पार्ट है जो एनालॉग वोल्टेज से नंबर में कन्वर्ट करते हैं, उसको बोलते हैं एडीसी यानी एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर। वो बस कुछ स्टेप्स में डिवाइड करती है, जैसे यहाँ पर मिलीमीटर्स की स्टेप है, तो इस तरीके से एडीसी के अंदर भी कुछ भाग रहता है कि इतना इतना वोल्टेज आने से हम लोग इतना इतना नंबर सेंड करेंगे। तो इस तरीके से कोई भी फिजिकल चीज़ें जैसे कि साउंड है, फोटो है, वीडियो है, इस इन सबको नंबर में कन्वर्ट करके यूज किए जाते हैं। तो मैं ये सब बता क्यों रहा हूँ, क्योंकि इसका इस वीडियो से काफ़ी स्ट्रॉन्ग रिलेशन है। तो इस माइक्रो कंट्रोलर ने लेंथ, वोल्टेज या कुछ फिजिकल पैरामीटर्स को नंबर में समझ लिया, लेकिन टाइम को ये कैसे मापेगा, टाइम को कैसे ये नंबर में कन्वर्ट करेगा, इसीलिए यूज में लिए जाते हैं crystal को। तो crystal बेसिकली क्या करता है, एक फिक्स्ड फ्रीक्वेंसी की ऑसिलेटर बनाते हैं। ऑसिलेटर मतलब कि कोई जो वोल्टेज है वो चेंज होगा कोई फिक्स्ड फ्रीक्वेंसी से, जैसे हमारा एसी लाइन का वोल्टेज चेंज होता है 50 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी से, इस तरीके से ये जो crystal है ये 16 मेगाहर्ट्ज की crystal है, तो ये एक सेकंड में 16 मिलियन टाइम्स की वोल्टेज को चेंज करता है। मतलब कि ये एक सेकंड में एक करोड़ साठ लाख पल्स जनरेट करती है। तो उन पल्सेस को ये सब माइक्रो कंट्रोलर आसानी से गिनती कर लेता है, मतलब कि ये काउंट कर लेता है कितना पल्सेस आया। तो एक करोड़ साठ लाख आया, मतलब कि एक सेकंड बीत गया, ये माइक्रो कंट्रोलर को पता चलती है। तो यही होता है crystal का मेन फंक्शन, टाइम को कोई माइक्रो कंट्रोलर या फिर माइक्रो प्रोसेसर को फीड कराना। दोस्तों टाइम का पता हम लोग क्रिस्टल्स के अलावा कैपेसिटर और रजिस्टर से भी कर सकते हैं। जैसे कोई ट्रिपल फाइव आईसी से बना हुआ सर्किट है, वहाँ पर कोई रजिस्टर से कोई कैपेसिटर को चार्ज किए जाते हैं और कितना टाइम में ये कितना वोल्टेज तक चार्ज हो रही है वो देख के भी टाइम का पता लग सकती है। तो उससे भी हम लोग ऑसिलेटर बना के माइक्रो कंट्रोलर्स चला सकते हैं, लेकिन वो उतना एक्यूरेट नहीं है। टेम्परेचर बदलने पे या फिर इस कैपेसिटर की एज बदलने पे ये जो फ्रीक्वेंसी है वो चेंज हो जाती है और ये माइक्रो कंट्रोलर तब एक्यूरेटली वर्क नहीं कर पाएगा। तो इसी वजह से ये सब क्रिस्टल्स यूज किए जाते हैं। क्रिस्टल बहुत ही एक्यूरेट होते हैं, लगभग 30 साल चलने के बाद इसमें एक सेकंड की प्रॉब्लम आ सकती है, मतलब कि इतना एक्यूरेट होता है ये। तो ये क्रिस्टल के अंदर क्या मैजिक रहता है जिससे कि ये इतना एक्यूरेट हो जाता है, चलिए फाइंड आउट करते हैं। अगर एक क्रिस्टल को काट के आप लोग अंदर देखते हैं तो इस तरह की एक पत्ता मिलेगा। तो भाई ये चीज़ एक्चुअल में है क्या, इसका पहचान क्या है? दोस्तों ये है एक क्वार्ट्ज मटेरियल से बना हुआ एक छोटा सा टुकड़ा और इसके अंदर एक बहुत ही खास प्रॉपर्टी ये है कि ये मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स के बीच रिलेशन बनाता है। दोस्तों ये क्वार्ट्ज होता है एक पीजो इलेक्ट्रिक मटेरियल। तो इस तरह की जो क्रिस्टल्स बनते हैं उसका ही बड़ा भाई है ये बाजार्स। तो जिसको हम लोग बाजार से जानते हैं, ये होता है एक एक्चुअल में पीजो इलेक्ट्रिक मटेरियल। तो इसमें अगर आप लोग एसी वोल्टेज देंगे तो इससे साउंड निकलता है, और साउंड निकलता है मतलब कि ये वाइब्रेट होता है। कोई चीज़ अगर वाइब्रेट नहीं होगा तो उससे साउंड नहीं निकलेगा, और अगर इनको फोर्स किया जाए या फिर इनको वाइब्रेट किया जाए इससे एसी वोल्टेज निकलता है। तो भाई ये सब पीजो इलेक्ट्रिक मटेरियल मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल वाइब्रेशंस के बीच कोरिलेशन बनाता है। तो इसका इस क्रिस्टल से संबंध क्या है? क्रिस्टल्स के अंदर जो छोटे पत्ता लगाया जाता है वो इस तरह की क्रिस्टल का ही छोटा पार्ट होता है। तो वो पार्ट क्या करती है, इसमें करंट आने से वो वाइब्रेट करती है और ये वाइब्रेट होने से ये इसमें करंट निकलता है। तो इस पॉजिटिव फीडबैक को यूज करके एक ऑसिलेटर बनाया जाता है और उस ऑसिलेटर का जो स्टेबिलिटी है, फ्रीक्वेंसी की स्टेबिलिटी बहुत ही हाई होती है, इसीलिए क्रिस्टल्स यूज किए जाते हैं सर्किट्स में। पहले के ज़माने में जो रेडियो स्टेशंस वगैरह होती थी उसकी फ्रीक्वेंसी एक्यूरेटली स्टेबल नहीं रहती थी, उसका फ्रीक्वेंसी धीरे धीरे डेविएट करने लगता था और जो रिसीवर्स है उनके पास सिग्नल नहीं पहुंचता था। उसके बाद जब क्रिस्टल्स का इन्वेंशन हुआ तब रेडियो स्टेशन या फिर रेडियो रिसीवर में क्रिस्टल्स का यूज करके फिक्स्ड फ्रीक्वेंसी में रिसीव और ट्रांसमिट किया जाता था। उसके बाद रेडियो कम्युनिकेशन बहुत ही ज़्यादा रिलायबल बन गया। और एक फन फैक्ट ये है, आपने सुना होगा कोई भी मोबाइल या लैपटॉप की प्रोसेसर उसकी क्लॉक स्पीड बताया जाता है कि थ्री गीगाहर्ट्ज़ की क्लॉक स्पीड है, ये है वो है। तो ये क्लॉक स्पीड बेसिकली होता क्या है? तो वो क्लॉक फ्रीक्वेंसी बेसिकली होता है उस माइक्रो प्रोसेसर को एक स्क्वायर वेव की पल्स दिए जाते हैं, उस पल्स में वो स्टेप बाय स्टेप काम करती है।
ये सब माइक्रो कंट्रोलर या फिर माइक्रो प्रोसेसर, वो कितना भी बड़ा प्रोसेसर हो, वो कंटिन्यूअस वर्क नहीं कर सकता है। जैसे कोई एनालॉग सर्किट हो, ये कंटिन्यूअस वर्क करता है, लेकिन ये सब माइक्रो कंट्रोलर या फिर डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक सर्किट ये स्टेप बाय स्टेप काम करती है। एक बार पाल्स आया तो एक काम किया, दूसरा पाल्स आया तो दूसरा काम किया। जैसे चालीस सत्रह आईसी के एलईडी चार्जर हम बनाते हैं, एक बार पाल्स आया तो एक एलईडी शिफ्ट हुआ, दूसरा पाल्स आया दूसरा एलईडी शिफ्ट होगा। तो इस तरीके से काम करता है जो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोसेसर वगैरह होती है। तो वो क्लॉक की जो फ्रीक्वेंसी जितना ज़्यादा होगी उतना स्पीड में वो प्रोसेसर काम कर सकता है। इसलिए हम लोग ज़्यादा क्लॉक स्पीड की फ़ोन या लैपटॉप ज़्यादा प्रेफर करते हैं, वो बहुत स्पीडी होता है और वो क्लॉक बहुत ही ज़्यादा स्टेबल होते हैं। इसलिए अगर ये 1.3 गीगाहर्ट्ज़ की प्रोसेसर वाला फ़ोन है आपके पास, तो आपका फ़ोन का प्रोसेसर 1.3 गिजिलियन पल्सेस आने पे एक सेकंड काउंट करता है। तो इस तरीके से टाइम की गिनती चलता है। और दोस्तों क्रिस्टल्स का बहुत ही ज़्यादा वाइडली यूज देखा जाता है घड़ी के अंदर भी। यहाँ पर भी एक क्रिस्टल लगा हुआ है, यह है बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ हर्ट्ज की क्रिस्टल है। तो क्यों ये ऑड नंबर, इसके बारे में वीडियो बना हुआ है, ऊपर आई बटन में आ रहा है। इस क्रिस्टल का जो फ्रीक्वेंसी है इसको अगर चेंज कर दे तो घड़ी का जो टाइम की स्पीड ये कम होगा या ज़्यादा होगा या फिर फिक्स्ड रहेगा, इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। और एक फन फैक्ट ये है, अगर इसका क्रिस्टल का दो टांगे को मैं शॉर्ट कर देता हूँ तो ये घड़ी बंद हो जाता है। तो देखिए अभी 38 सेकेंड है, इसको स्टॉप करके कुछ देर तक रख देते हैं और लगभग हम लोग अगर एक घंटा बाद भी छोड़ते हैं इसको तो उतना ही सेकंड में ये चलेगा। देखिए ये सेकंड बढ़ा नहीं, क्योंकि इसका क्रिस्टल ने अब फ्रीक्वेंसी नहीं दे पाया तो इसका प्रोसेसर चला नहीं। अब दोस्तों एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट कर लिया जाए ये ब्लूटूथ बोर्ड के ऊपर। तो यहाँ पर क्रिस्टल लगा हुआ था, इस आईसी को टाइमिंग प्रोवाइड करता था, तो वो था 24 मेगाहर्ट्ज़ का क्रिस्टल। तो उसको खोल के मैंने यहाँ पर एक 24 मेगाहर्ट्ज़ का क्रिस्टल लगाया और इस साइड में एक 16 मेगाहर्ट्ज़ का क्रिस्टल लगा दिया। तो ये दोनों को मैं इस स्विच से सिलेक्ट कर सकता हूँ कौन सा क्रिस्टल कब इस बोर्ड के साथ जुड़ेगी। तो अब गाना का जो स्पीड है उसमें चेंजेस आने चाहिए, क्योंकि इसका जो टाइमिंग है वो चेंज हो जा रहा है। तो गाना को प्ले करते हैं, तो देखिए ये गाना चल रहा है। अब हम लोग 24 से 16 में सिलेक्ट कर देते हैं। तो देखिए लड़की का वॉइस जो है वो लड़का का हो चुका है। अब अब गाना जो है स्लो हो चुका है। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पर जो चिप लगा हुआ है उसको घंटा कुछ नहीं पता एक सेकंड कितने में होता है या एक मिनट कितने में होता है। उसका जो क्रिस्टल है वही उसका स्पीड को डिटरमाइन करता है। खैर ये वीडियो कैसा लगा कौन सा बात है, अगर वीडियो पसंद आया लाइक कीजिए, शेयर कीजिए फ्रेंड्स के साथ। अगर ये नया जानकारी पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में with fresh and new idea.